इस वीडियो में जो हम लोग क्लास सिक्स का जो है मैथमेटिक्स का जो है एक पेपर देखने वाले हैं, ठीक है। मैथमेटिक्स का जो है एक sample paper देखने वाले हैं। अब देखिए मैंने जो है अपने चैनल पे जो है छः से सात जो है क्लास सिक्स का जो है sample paper अपलोड किया है। बच्चों अगर आप लोग उसको देखेंगे तो आप जो है 80 प्लस मार्क्स जो है ला सकते हैं, ठीक है। तो आप ज़रूर से ज़रूर देखिएगा L M T classes, please subscribe कीजिए, क्योंकि मेरे को अभी जो है यूट्यूब से एक रुपया भी नहीं मिलता है, ठीक है। अब आगे देखिए मैक्सिमम मार्क्स जो है 80 है और ड्यूरेशन तीन घंटा है। जनरल इंस्ट्रक्शंस को देख लीजिएगा। चलिए अब शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है, मैं सिर्फ कोई चुने चुने क्वेश्चंस करवाऊंगा, सब नहीं। The side of a square hall is eight metre and five decimetre, ठीक है। uh, ये फाइव मीटर ही है शायद, ठीक है, डेसीमीटर नहीं है, ये फाइव मीटर है, ये डी गलती से प्रिंट हो गया। फिर आगे देखिए, आगे बोला जा रहा है find the cost of fixing tiles on its floor at the rate of three hundred per square metre, ठीक है। बोला जा रहा है कि सबसे पहले जो है एक स्क्वायर, स्क्वायर जैसा एक जो है हॉल है, ठीक है, नीचे फ्लोर है, और जो है इसका जो है, सॉरी ये डेसीमीटर ही दिया हुआ है, ठीक है, डेसीमीटर ही दिया हुआ है। इसको अब हम लोग को मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, तभी तो स्क्वायर मीटर में एरिया आएगा। तो ये एट मीटर तो पहले से है, ठीक है, और डेसीमीटर जो है, डेसीमीटर जो है, अब देखिए ये होता है कि एक मीटर में जो है, एक मीटर में हंड्रेड डेसीमीटर होता है, ठीक है, हंड्रेड डेसीमीटर। तो यहाँ पे देखिए अगर हम लोग को जो है इसको मीटर में कन्वर्ट करना है ना इस वाले को, तो हम लोग को जो है इसको हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा। तो फाइव को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, आ, इसको पहले लिख सकते हैं इस तरीके से जीरो जीरो फाइव, और ये दो अंक के बाद देंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। मतलब टोटल कितना हो जाएगा, एट प्लस में जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो ये आ जाएगा हमारा एट पॉइंट जीरो फाइव मीटर, ठीक है। अब देखिए eight point zero five metre एक साइड है, तो इसका एरिया क्या होता है, साइड इंटू साइड है ना, eight point zero five into eight point zero five, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब देखिए ये तो इसका एरिया हो गया। अब देखिए इसका कोस्ट का फिक्सिंग का जो है एक मीटर स्क्वायर का जो है पर मीटर स्क्वायर कितना दिया है, रेट इतना, तो कोस्ट को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, eight point zero five into eight point zero five को कोस्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री हंड्रेड से, ठीक है। ये जब मल्टीप्लाई करेंगे ना तो वैल्यू इतने के बराबर आएगा। देखिए मैंने यहाँ जो आया आ, आ, अब देखिए ये कितना आएगा, ये इसका जो है आंसर आएगा वन नाइन, ठीक है, one nine four four zero point seven five rupees जो है आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिए बोला जा रहा है following is the pictograph of number of Maruti van, ठीक है। ये देखिए नीचे जो दिया गया है ना, ये मारुति वैन का एक पिक्टोग्राफ दिया गया है। मंडे को कितना हुआ, ट्यूसडे को, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे को जो है कितना जो है प्रोड्यूस हुआ, ठीक है, मैन्युफैक्चर कितना हुआ, ठीक है, कितना जो है मैन्युफैक्चर्ड हुआ है by the factory in a particular week.
तो बोला जा रहा है कि कितना मैन्युफैक्चर हो रहा है, ठीक है, कोई पार्टिकुलर वीक में। तो देखिए अब जो है नीचे आपसे कुछ सवाल पूछा जा रहा है, ठीक है, on which, on which day where the minimum number of Maruti van was manufactured, सबसे कम, ठीक है, सबसे कम जो है मिनिमम जो है सबसे कम कब हुआ, ठीक है। और देखिए यहाँ पे दिया गया है कि एक वैन जो है 200 मारुति के बराबर है, ठीक है। तो सबसे कम जो है यहाँ पे दिख रहा है आपको दो वैन, मतलब जो है थर्सडे को जो है सबसे कम, ठीक है। आगे क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, बी में, बी में आपसे पूछा जा रहा है कि on which day where the maximum number of Maruti van was manufacture, ठीक है, सबसे ज्यादा कब हुआ, मैक्सिमम, ठीक है, मैक्सिमम, तो मैक्सिमम इस दिन हो रहा है, ठीक है, one two three four five six, तो ट्यूसडे को जो है सबसे ज्यादा हो रहा है, ठीक है। अब देखिए इस तरीके के जो है क्वेश्चंस जब आपको मिलेंगे, ठीक है, यहाँ पे देखिए माइनस प्लस वाले को ऐड करना है, ये वगैरह करना है, तो इसके लिए आप एक बात याद रखिएगा, जब भी जो है माइनस माइनस को ऐड करते हैं तो माइनस में ही रिजल्ट आता है, माइनस माइनस को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बन जाता है प्लस, और जब प्लस माइनस को मल्टीप्लाई करते हैं ना तो ये बन जाता है माइनस। बस इत-, बस इतना याद रख लीजिए। अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन थोड़ा देखते हैं क्या कह रहा है। यहाँ पे देखिए हाईलाइट कर दिए थर्टी, ठीक है, थर्टी प्लस में माइनस का ट्वेंटी थ्री। अब देखिए प्लस और माइनस यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, कोष्ठ है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस का क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ठीक है, माइनस का ट्वेंटी थ्री। आगे देखिए, अब देखिए फिर प्लस माइनस है तो क्या होगा, माइनस में रिजल्ट आएगा माइनस का सिक्सटी थ्री। फिर देखिए प्लस और प्लस है, और जब भी प्लस प्लस गुना होता है तो हमेशा आंसर क्या आएगा, प्लस, तो यहाँ पे प्लस का फिफ्टी फाइव। अब देखिए प्लस और प्लस को एक साथ ऐड करेंगे और जो माइनस माइनस है ना उनको एक साथ, ठीक है, मतलब थर्टी और फिफ्टी फाइव ऐड करेंगे तो फाइव और ये एट्टी फाइव हो गया, ठीक है। इसमें से माइनस करेंगे तीन तीन छः और छियासी, तो ये कितना आ जाएगा, माइनस वन जो है करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब बी देखिए, बी जो है क्वेश्चन नंबर में बी में देखिए क्या बोला जा रहा है, हाईलाइट कर देते हैं। ये देखिए इसमें क्या बोला जा रहा है कि माइनस नाइन है, ठीक है, माइनस नाइन, फिर प्लस और प्लस को गुना किया गया, ठीक है, यहाँ पे देखिए प्लस और प्लस तो प्लस का फोर हो जाएगा, फिर प्लस और माइनस को गुना किया गया तो प्लस माइनस में क्या होता है, माइनस का छः, माइनस हो जाता है, फिर प्लस प्लस को गुना किया है तो ये क्या हो जाएगा, ये प्लस का थ्री। अब देखिए जो प्लस प्लस है उसको एक साथ ऐड करेंगे नौ और थ्री को, सॉरी सॉरी एक मिनट, यहाँ पे प्लस वाला ये है, जो प्लस वाला है उसको एक साथ, मतलब जो है प्लस फोर और प्लस थ्री को एक साथ ऐड करना है, और ये जो माइनस नाइन है और माइनस सिक्स को एक साथ, ये क्या हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन और ये प्लस का सेवन, तो आंसर आएगा माइनस का एट।
अब देखिए next question, a floor is five metre long and four metre wide, ठीक है। लेट सपोज कीजिए कि ये जो है एक फ्लोर है, ठीक है, फाइव मीटर लॉन्ग है और फोर मीटर वाइड है, ठीक है, फाइव मीटर लॉन्ग और फोर मीटर वाइड, ठीक है। अब नेक्स्ट बोला जा रहा है a square carpet of side three metre, ठीक है, is laid on the floor, ठीक है। तो एक लेट सपोज कीजिए कि थ्री मीटर का जो है एक स्क्वायर है, ठीक है, ये लेट सपोज कीजिए कि चटाई है, ठीक है, कारपेट। फाइंड द, ठीक है, क्या बोला जा रहा है, find the area of the floor that is not carpeted, ठीक है। तो कितना जो है बच जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए ये जो है तीन तीन है ना, हमेशा तीन तीन रहेगा तो, और ये स्क्वायर है, है ना, दिमाग थोड़ा दौड़ाइए, कुछ तो बचेगा, क्योंकि देखिए लास्ट में लेट सपोज कीजिए कि ऐसे ऐसे जो है भरेंगे ना, तो हो सकता है कि यहाँ जो है कुछ बच जाए, क्योंकि देखिए ये, ये एक स्क्वायर है, वहाँ पे फिट ही ना हो तो कुछ एरिया बच जाएगा, तो वो जो है कितना एरिया बचेगा, ठीक है, चाहता हूँ, ठीक है। जैसे कि ये थ्री मीटर का कारपेट है, इसको रूम में ले गए, ठीक है। लेट सपोज कीजिए कि इतना थ्री मीटर होगा, है ना, है कि नहीं, समझ रहे हैं ना, अरे नहीं समझ रहे हैं, इतना थ्री मीटर होगा, ठीक है। तो ये सिर्फ इतना ही एरिया ना कवर करेगा, ठीक है, ये सब तो खाली रह जाएगा, ये तो खाली रह जाएगा, तो कितना खाली रह जाएगा, ठीक है, नॉट कारपेटेड. तो क्या करेंगे, ये जो बड़ा वाला आएगा उसमें से घटा देंगे इस छोटा वाले का, तो इस रेक्टेंगल का एरिया क्या हो जाएगा, आर से डिनोट कर रहे हैं, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है ना, तो फोर इंटू थ्री, ठीक है। और इस कारपेट का एरिया क्या हो जाएगा, इसका एरिया हो जाएगा साइड इंटू साइड, मतलब थ्री इंटू थ्री, ये आ गया बारह और ये आ गया नौ, है ना, नौ मीटर स्क्वायर, बारह मीटर स्क्वायर। क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था कि एक जो है रूम है, ठीक है, अच्छे से समझाते हैं। एक रूम था, उसमें जो है कारपेट बिछा रहे हैं, ठीक है, इसका टोटल जो है एरिया बारह है, ठीक है, रूम का जो है टोटल एरिया कितना है बारह, रूम का। और ये जो कारपेट जहां बिछाया जा रहा है चटाई, इसका एरिया नौ है, तो ये जो खाली भाग बच गया ना, ये खाली, ये जो नॉट कारपेटेड वाला एरिया है जहां बिछा नहीं, वो कितना बचा, तो टोटल में से माइनस कर देंगे, बारह माइनस नौ मीटर स्क्वायर, मतलब तीन मीटर स्क्वायर जो है कारपेटेड नहीं हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, find the perimeter of the each of the following shapes. सबसे पहले देखिए आपको पेरीमीटर का मतलब पता है, जिसको पता है वो ठीक है। देखिए पेरीमीटर का मतलब होता है जैसे कि ये मान लीजिए ट्रायंगल है एक, ये मान लीजिए एक स्क्वायर है, ठीक है, और ये मान लीजिए एक जो है आ, बोल सकते हैं एक जो है ये रेक्टेंगल है और ये स्क्वायर है और ये मान लीजिए एक सर्कल है, ठीक है। अब देखिए ये सारा में बाउंड्री आपको दिख रहा है ना, बाउंड्री समझते हैं ना, बाउंड्री, ये बाउंड्री है, ये जो लाइन दिख रहा है तीनों, ये बाउंड्री है। अब इस सारे बाउंड्री को जब हम लोग ऐड कर देते हैं ना, सब इसमें भी आपको बाउंड्री दिख रहा है, इसमें भी बाउंड्री दिख रहा है, जब इस सब बाउंड्री को ऐड कर देंगे तो इसको पेरीमीटर बोलेंगे। चारों जो है, चारों का जो है लंबाई कितना है उस सबको ऐड कर दीजिए, तीनों का लंबाई कितना है उसको ऐड कर दीजिए, ठीक है, इसमें भी चारों को ऐड कर दीजिए, इसमें तो ये पूरा मतलब जो इतना बड़ा है वो, ठीक है। तो बाउंड्री को लेंथ को ही क्या बोलते हैं, पेरीमीटर बोलते हैं, बाउंड्री लेंथ, अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, अ ट्रायंगल ऑफ साइड्स, ठीक है, एक ट्रायंगल है जिसका एक साइड थ्री सेंटीमीटर है, फोर सेंटीमीटर है और फाइव सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ये मान लीजिए जो है ट्रायंगल है, ठीक है। अब एक साइड जो है कितना था, थ्री सेंटीमीटर, तो ये मान लीजिए ये वाला जो है थ्री सेंटीमीटर है। एक साइड था फोर सेंटीमीटर, तो ये फोर सेंटीमीटर है। ये था फाइव सेंटीमीटर, तो ये फाइव सेंटीमीटर है। अब देखिए पेरीमीटर क्या होता है, पेरीमीटर जो है सारे का सम होगा, ठीक है। इसका बाउंड्री का लेंथ क्या है, इसको ऐड कर देंगे, इसको, इसको, ठीक है, मतलब फोर प्लस में थ्री प्लस में फाइव है ना, तो इतना आ गया सात पाँच बारह, ठीक है, बारह, ठीक है, मतलब बारह सेंटीमीटर स्क्वायर जो है क्या हो गया, इसका पेरीमीटर हो गया, ठीक है, समझ में आ रहा है। अगला क्वेश्चन में बोला जा रहा है an equilateral triangle of side nine centimetre, ठीक है, नौ सेंटीमीटर का जो है एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है, नौ सेंटीमीटर का इक्विलेटरल ट्रायंगल उसको बोलते हैं जिसमें सारे साइड जो है बराबर होता है, सब साइड कितना होगा, नौ सेंटीमीटर का, ठीक है। जैसे कि पिक्चर में देखिए एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, अगर ये नौ सेंटीमीटर है तो ये नीचे वाला भी नौ सेंटीमीटर होगा और ये भी नौ सेंटीमीटर होगा, तो इसका पेरीमीटर क्या हो जाएगा, ठीक है, इसका पेरीमीटर जो है क्या हो जाएगा, बाउंड्री का लेंथ कौन कौन है, ये नौ, ये नौ, ये नौ, नौ जो है तीन बार है ना, तो ये कितना हो जाएगा, सत्ताईस जो है सेंटीमीटर आंसर। आगे बोला जा रहा है कि एन आइसोस्केलस ट्रायंगल, ठीक है, आइसोस्केलस ट्रायंगल है with equal sides eight centimetre each and the third side is six centimetre, ठीक है। अब देखिए आइसोस्केलस ट्रायंगल वो होता है जिसमें जैसे कि लेट सपोज ये आइसोस्केलस है तो ये दो साइड जो है इक्वल होगा और ये जो है वो अनइक्वल होगा, ठीक है, ये दोनों बराबर होगा, सिर्फ दो साइड जो है क्या होता है बराबर होता है। तो बराबर वाला कितना है एट एट सेंटीमीटर, ये एट है, ये एट है और वो कितना है छः है। ये लेट सपोज यहाँ बताते हैं, ठीक है, एट सेंटीमीटर है, ये भी एट सेंटीमीटर है और ये जो है छः सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ये जो बराबर वाला जो साइड है ना, ये जो बराबर वाला है, ये दोनों बराबर है, बोला जा रहा था यही यहाँ पे, ठीक है। और जो थर्ड साइड जो अनइक्वल है वो छः सेंटीमीटर है, तो इसका पेरीमीटर क्या हो जाएगा, क्या होता है बाउंड्री का लेंथ है ना, तो एट प्लस में एट है, एट प्लस में एट करेंगे और फिर छः करेंगे, है ना, तो आठ आठ सोलह छः बाईस सेंटीमीटर जो है correct answer. Two fifty people are working in an office, ठीक है, एक ऑफिस में जो है टू फिफ्टी पीपल हैं, ठीक है, एक ऑफिस में क्या है दो सौ पचास आदमी है, ढाई सौ आदमी है, out of which one fifty are men, ठीक है। अब जिसमें से जो है एक सौ पचास जो है वो क्या है मेन है, मेन मतलब आदमी है, ठीक है, and the remaining are women, ठीक है, और जो बच गया वो वुमेन है, तो कितना बचा, टोटल दो सौ पचास था, है ना, टोटल दो सौ पचास था और एक सौ पचास ये है, तो ये जो ह्यूमन होगा वो कितना है, ह्यूमन कितना होगा, माइनस कर देंगे दो सौ पचास माइनस एक सौ पचास, तो ये आ जाएगा सौ, मतलब जो है ह्यूमन कितने हैं सौ, औरतें जो हैं वो सौ हैं, ठीक है। आगे क्या पूछा जा रहा है, फाइंड द रेशियो ऑफ, ठीक है, रेशियो निकालना है, total number of people, Total number of people to the men, ठीक है, पहले टोटल नंबर ऑफ पीपल से मेन का, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ पीपल कितना है, देखिए टोटल तो हम लोग के पास जो है 250 है, तो पहले ऊपर 250 लेंगे और नीचे मेन कितना है, मेन तो मेन जो है 150 है। अब इसको काटेंगे तो जीरो से जीरो कट गया, पाँच पचे पच्चीस, पाँच तिहाई पंद्रह, तो ये फाइव बाई थ्री आ गया, मतलब जो है कितना फाइव रेशियो थ्री जो है आंसर हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं B, the total number of people to the women, ठीक है, पहले ऊपर टोटल नंबर ऑफ, पहले जो है ऊपर टोटल नंबर लेना है और नीचे जो है वुमेन का लेना है, ठीक है। तो टोटल नंबर कितना है, टोटल नंबर इधर लिख रहे हैं, देखिए इस तरफ देखिए, ठीक है। टोटल नंबर जो है, टोटल नंबर कितना है 250, ठीक है, समझ में आ रहा है, टोटल नंबर है 250 और जो मतलब जो है वुमेन का कितना संख्या है 100, तो अब इसका कितना रेशियो होगा, जीरो से जीरो कट, पाँच दूनी दस, पचरे पच्चीस, तो five by two, five ratio two, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि नंबर ऑफ मेन ऊपर लेना है आदमी का, ठीक है, और नीचे लेना है औरतों का, ठीक है, मेन टू वुमेन, तो मेन का संख्या कितना है 150 है, 150, और वुमेन का संख्या कितना है 100 है। ये क्या हो जाएगा, जीरो से जीरो के आप पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच दूना दस, तो ये आ गया कितना थ्री बाई टू, मतलब थ्री रेशियो टू आ गया।